अब ख़बर कांकेट से है जहापूर्व केंद्रिय मंत्री अर्विंद नेताम पर सीम बगेल ने बड़ा अरोप लगाया है सरवादिवासी समाज के नेता हैं अर्विंद नेताम बस्तर की हालात के लिए अर्विंद नेताम जिम्मदार है आगे कहा कि सीएम ने अर्विंद नेताम जीवन भर मलाई खाते रहे बस्तर वासियों की उन्होंने सदा उपेक शाकी है और मंत्री रहते नेताम ने कुछ नहीं किया और धिया होता तो बस्तर आग में नहीं जल रहा होता तो सीएम बगहेल ने ये बड़ा रोप लगाया ये बड़ी खबर है कांकेर से जहां पूर्व केंद्रिय मंत्री अर्विंद नेताम पर सीएम बगहेल ने बड़ा रोप लगाया और सरवादिवाजी समाश के नेता है अर्विंद नेताम जिस पर सीएम बढ़ेन ने ये बड़ा रोप लगाया कहा कि बस्तर के हालात के लिए अर्विंद नेताम जिम्मेदार है और अर्विंद नेताम जीवन भर मलाई खाते रहे आगे सीम ने कहा कि बस्तर वास्यों कि इन्हों ने सदा उपेक्षा की है मंत्री रहते नेताम ने कुछ नहीं किया और किया होता तो बस्तर आग में नहीं जल रहा होता अर्विन नेताम जी अब ऐसा है कि पूरे जीवन भर मलाई खाएं लेकिन बस्तर के लोगों की उपेक्षाओ करते रहें यदि उस समय वह काम किये होते हैं तो आज बस्तर की सितिये नहीं होती है अब बस्तर आग में नहीं जलता उसके लिए जिम्मेदार कोई है तो अर्वि अर्विन नेताम जीवन भर मलाई खाते रहें बस्तर वासियों की उन्होंने सदा उपेक्षा की है सीम ने कहा और आगे कहा कि मंद्वी रहते नेताम ने कुछ नहीं किया है तो ये बड़ी खबर है कांकेट से जहाँ पर बस्तर के हालात के लिए अर्विन नेताम को सीम ने जिम्मेदार ठराया और साथ ही कहा कि अर्विन नेताम जीवन भर मलाई खाते रहें और सीम ने बयान दिया कि जीवन भर उन्होंने मलाई खाई है